हेलो फ्रेंड्स, वेरी वेलकम तो अवर चैनल प्रीति सिंगिंग शेफ, हैपी मकर संक्रान्ती, आपके लिए हम बहुत ही क्विक एंड बहुत ही सिंपल और बहुत टेस्टी इसके तिल के लड़ू लेके आए हैं, जो तिल और गुरू से बनते हैं, जो पाच मिनिट में बन बहुत सिंपल और एजी है, तो आएए हम इसकी प्रिप्रेशन करते हैं, यहाँ पर मैंने एक कटोरी तिल लिया है, और एक ही कटोरी मैंने यहाँ पर गुर लिया है, यह हमको दोनो एकुल ही लेना है, और अब हम तिल को गुठ को गुर थोड़ा सा मैश कर लेंगे और ति यहां पर मैंने यह गुड़ को मैश कर लिया है, हाथ से तोड़ लिया है, इसको अच्छे से बहुत सॉफ्ट था यह गुड़ क्योंकि इस सीजन में बहुत ही सॉफ्ट बहुत अच्छा गुड़ मिलता है, और अब हम तिल को रोस्ट कर लेते हैं, हमको तिल को कम से कम साथ से आठ मिनिट तक हमको इसको रोस्ट करना है ये देखे इसका color change हो जाएगा automatic इसका color change होने लगता है इसका मतलब अब हमारी तिल बिल्कुल तयार है तो आईए अब हम एक mixi जार लेते हैं उसमें मैंने यहाँ पे जो गुड पहले से तोड़ के रखा था वो डाला है और इसी में मैं यह तिल भी add कर रही हूँ ये देखे दोनों को हमको एक साथ ही पीसना है और अब हम इसको अच्छे से पीस लेंगे आपको यदि बहुत बारीक पसंदे तो आप बहुत बारीक पीस लीजे इसको अदरवाइस थोड़ी से उसमें तिल के दाने रहें हमको इतना पीसना है ये देखे अब मैं इसमें और भी जितना गुड था वो मैंने पूरे डाल दिया है इसमें अब ये मैंने कुछ इस तरह से पीसा है इसको ये देखे अब ये बिल्कुल ये तयार है अब आपको यदि इसमें जुरुत लगे बादने के बाद ये बंध नहीं रहा है तो आप थोड़ा सा इसमें दूद के छीटे दे सकते हैं ये देखे मैंने यहाँ पे दूद के छीटे दिये हैं बस और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हमको कुछ भी नहीं करना है सिर्फ हमको लड़ू बनाने है इसके तो ये तो मैं दोनों हाथ में लेके लड़ू बना रही हूँ आप से यदि नई बने दोनों हाथ से तो आप एक हाथ से भी बना सकते हैं लड़ू और ये फटाफट पांच मिनट में बनने वाली ये तिल के लड़ू है देखिए है ना इतना सिंपल कुछ लोग इसमें मुवफली के दाने भी डालते हैं पीस के आपको यदि मुवफली के दाने इसमें पसंद हो तो आप वो भी एट कर सकते हैं और नई तो ये सिर्फ दिल और गुड़ के लड़ू भी बनाया जा सकते हैं तो ये फ्रेंड्स देखिए इतनी सिंपल और इतनी क्विक मैथर्ट से तो फ्रेंड्स अभी तक आपने मेरा चैनल यदि नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज इसको जरूर से सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर कीजें Happy Makar Sankranti once again. Thank you friends.